पस्तित यहां के लोक्प्रिय सांसद और किसान मोर्चा की राश्टिय ध्यक्स सिराज कुमार चाहर जी उत्तप्रदी सरकार में मंत्री की रूप में जिनोंने अच्छा कारे किया है यहां के वर्तमान में अभी विधायक चौधरी उदैभान सिंग जी जिलाद्यक्स सेगिर्राज कुष्वाह जी महामंत्री सी संजय चोहान जी आज के इस कारे करम में हमारे लोक्प्रिय प्रत्यासी चौधरी बावुलाज जी विधायक महिस गोयल जी प्रधान सी रवी सर्मा जी रामेश्वर चौधरी जी बलबीर सिंग जी ठाकुर जुगेंदर सिंग जी महाश सिंग जी दुर्गपाल सिंग चाहर जी प्रसांत कोनिया जी ठाकुर कुल दीप सिकरवार जी सोनो चौधरी जी सेर सिंग जी और मंच परपस्तित भारति जनता पार्टी के सभी पदादिकारिगंड और उपस्तित भायों बहनों आज यहां पर फतेपूर सेक्री किस धर्ति पर आप सभी के साथ भारति जनता पार्टी के प्रत्यासी के समर्थन में अपील करने के लिए मैं आया हो भाईयो बेनो उत्तर प्रदेश विधान सभा का चुनाओ प्रारंब हो चुका है और उत्तर प्रदेश विधान सभा के चुनाओ में प्रथम चर्ण में दस फरवली को आप सभी को उत्तर प्रदेश विधान सभा के लिए अपना प्रतिनिती चुन करके भेजना है आपने प्रदेश के अंदर कॉंग्रेस समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी की सरकार को भी देखा है और बिगत पांच वर्स के दोरान भारती जन्ता पार्टी की सरकार की कार्यपद्दति को भी देखा है वायो बेनो वर्तमान में पुरी दुनिया करोना महामारी की चपेट में है करोना की तीसरी लहर ने ब्यापक जन्धन की हानी की दुनिया करोना से पस्त है लेकिन भारत की अंदर प्रधान मंत्री मोदी जी के मार्क दर्शन में उनके नित्रित्व में बेतरीन करोना प्रबंदन का जो कारे हुआ है आज उसका पेढ़नाम है कि भारत एक बहतर इस्तिती में है यहाँ पर न केवल प्रतेग ब्यक्ति के जीवन की रक्सा का बल्कि प्रतेग ब्यक्ति की जीवका की रक्सा के लिए भी उचिछ प्रबंद करने के प्रियास हुए है करोना की थर्ड वेट के दोरान आपने देखा होगा कि वैक्सिनेशन का कारेक्रम इतने अच्छे डंग से चला कि थर्ड वेट की आसंका को समय से पहले ही निम्तित कर दिया गया है कि वैक्सिजन का संकट आया था लेकिन प्रधान मंतरी मोदी जी के नित्रत्व में आप्सिजन में प्रदेश का हर जनपदाच आत्म निरवर हो गया है और भाईयो बेनो प्रधाम वेब में भी आपने देखा होगा लोगडाउन के दौरान प्रभासी कामगार और सर्मिक अपने घरों को आए उनको सुरक्सा उनको खाद्यान उपलब्द कराना पूरे करोना कालखंड में न केवल फ्री में टेस्ट फ्री में उपचार की विवस्ता फ्री में वैक्सीन सबको वैक्सीन और डवल इंजन की सरकार है तो डवल डोज रासन की भी हर गरीब को देने का कारे भी किया गया भईो बेनों मैं आपसे पूछना चाहता हूं करोना के दोरान डवल इंजन की भार्पी जनता पार्टी की सरकार आपकी सेवा में थी भार्पी जन्ता पार्टी के सांसर बिधायक पदारिकारी आपकी सेवा में थे लेकिन करोना के दौरान न सपा काता पता था न बसपा काता पता था नहीं कॉंग्रेस काता पता था जो संकट में साथी नहीं वहाँ आपका सही साथी नहीं वह कैसे सयोगी जो संकट में सयोग न करे संकट का सयोग भारती जनता पार्टी की डवल इंजन की सरकार कर रही थी वही साथी है ये तो सपा और पस्पा तो अउसरबादी है और चनौ में उसरबादीयों को सही सबग सिखाने की आउसिकता है इसलिए भाईयो बेनों में आप से पील करने के लिए आया हूँ भाईयो बेनों में इस धर्टी को नवन करता हूँ ये धर्टी महा प्राकर्मी योद्धा गोकुल जाट की भूमी भी है याद करिए गोकुल जाट जी के नाम पर हम लोगों ने आएक चौक का नाम करण किया है और सड़क का भी नाम करण किया है याद करिए गोकुल जाट ने औरंग जेप के छक्के छुड़ा दिये थे भायो बेनो समाजवादी पार्टी की सरकार ने यहाँ पर जो औरंग जेप गोकुल जाट के खिलाप निर्मम कारवाई किया था और जिस गोकुल जाट जैसे महा प्राकर्मी महा योद्धा को औरंग जेप के खिलाब लड़ना पड़ा था योँकि वा धर्म और संस्कृति को रौंदने के लिए आया था तो एक बीर योद्धा के रूप में गोकुल जाट के नित्रतों में यहां के योद्धां ने उस विदेशी आक्रांता के खिलाब युद्ध का मोर्चा लिया था भाईो बेनो समाजवादी पार्टी की सरकार ने गोकुल जाट को सम्मान नहीं दिया बलकि समाजवादी पार्टी की सरकार तो आगरा में एक म्यूजियम बना रही थी औरंग जेप के नाम पर हमने का म्यूजियम औरंग जेप के नाम पर नहीं बन सकता आगरा का म्यूजियम छत्रपती सिवाजी के नाम पर बनेगा और छत्रपती सिवाजी म्यूजियम आज आपके आगरा में बन रहा है वह यो बेनो सपा हो लोगदल हो बोजन समाज़वादी पार्टी हो या कॉंग्रेस ये सवी लोग जनास्ता के साथ तो खिलवाड करते ही थे जनता को सुविधाओं से बंचित भी रखते थे विकास कारे ठप पड़े थे विकास का मतलब सेफाई का विकास नौजवानों को रोजगार का मतलब सेफाई को ही सारा चला जाता था आगरा बंचित रह जाता था आज तो आगरा को वायू सेवा से भी जोड़ दिया गया है आज तो आगरा में मेट्रों का काम भी हो रहा है अब तो हम लोगों ने आगरा में गंगा जलु पलब्द करवा दिया है और वायो बेनो हर घर नल की योजना हर घर में सुद्ध पेजल प्लब्द कराने की कारवाई भी हमारी सरकार बहुत सीगर करने जा रही है पिछली सरकार ने पिछली सरकार ने समाजवादी पार्टी के नित्रत्व की जो सरकार फीज सरकार ने गरीबों का विर्द जनों का विध्वा मैलाओं का दिभ्यांन जनों की पेंसन को बंद कर दिया था ता जो भी सथी आप ख़़ें को बारह हजार रुपई सालाना पेंसन की सुध़ अपलब्द करवा रही है ये हमारी गरीब कल्याण की योजना को प्रदर्सित करता है कुमारी कन्याओं के लिए कन्या सुमंगला योजना ये भारती जनता पार्टी की सरकार लेके आई डबल इंजन की सरकार हर कन्या को स्कूल में पढ़ने की विवस्ता हो बेटी के जन्म लेने से लेकर के बेटी कि इसना तक-तक की पड़ाई फिरी में और फिरी में ही नहीं बल्कि पंद्रा हजार रुपे बेटी को पड़ाई के दोरान भी सरकार अलग से उसके अकाोंट में देने का कारे करेगी ये मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजनाभी भारती जंता पार्टी की डवलिंजन की सरकार में दिया भायो बेना बेटियों की सुरक्सा या कानौन विवस्ता किस्तिती दंगा हर तीसरे दिन दंगा या बेटियों की सुरक्सा में कितना खेल होता था लेकिन आज बेटी भी सुरक्षित है, प्रदेश में दंगे नहीं होते, अब तो दंगा करने वाले को दस बार सोचना पड़ता है कि दंगा करेंगे तो पोस्टर चस्वा हो जाएंगे बापजादों ने जो नैतिक अनैतिक तमीके से कमाया है, सब बिग जाएगा, इसलिए सभी लोग आज दंगा करने से भागते हैं, नहीं तो भाईयों बेनों सपाकी सरकार में हर तीसरे दिन एक दंगा होता था, एक नियती बन चुकी थी प्रदेश की दंगा करने की, और इस गरीब किसान, नौजवान, महलें और समाज के प्रतेख तबके के इतों के लिए कारे करने के लिए पूरी प्रतिबता के साथ कारे कर रही है, और भाईयों बेनों, भारती जनता पार्टी की सरकार है, जो आस्ता का भी सम्मान कर रही है, प्रत्यासियों की सूची आप भूमी है, याद करिए मुझप्फण अगर का दंगा भी हुआ था, और मुझप्फण अगर के दंगे से समाजवादी पार्टी की टोपी पूरी रंगी वी है, उन निर्दोस किसानों का, उन निर्दोस जाथी योकों का, गोरों और सची नाम के उन निर्दोस नौजवान के खूल से रंगेवे समाजवादी पार्टी के हाथ एक तरह मुझफ्फ नगर के दंगों से इनके हाथ रंगेवे हैं और दूसरी तरह राम भक्तों पर गोली चलाने का भी पाप इनके उपर लगा हुआ है इन लोगों को जब उसर मिला इन्होंने प्रदेश को दंगों की आ इन लोगों ने पूरी तरह से प्रदेश को बरबाद करने के कोई भी ऐसा जो भी खड़ियंत्र हो सकता था उस खड़ियंत्र के हिस्सेदार सपा और बस्पा अपने अपने समय में रही है और इसलिए भाईयों बेनों आज हम सब आपके बीच में आये हैं भारती जंता पा उचाईयों को और के और तेजी के साथ बढ़ रहा है भारत दुनिया के अंदर एक महा ताकत के बन करके उभर रहा है हर गरीब को हर किसान को और नौजवान को और मैला को आज सम्मान मिला है और आप देख सकते हैं हर गरीब को सासन की योजना के साथ जोडने के लिए प्र आलू प्रोसेसिंग के लिए अलगलग यूनिट लगाने की कारवाई हो अभी हम लोगों ने मतुरा में लगाया एक बहुत बड़ा उद्योग लगाया है जहां एक लाक मिट्डिक तन आलू की प्रोसेसिंग हर साल होगी किसान को अच्छा दाम मिलेगा और किसान को सहाल हो अगर अप प्रदेश के 2 करोड चंवन लाक किसान अबयोबेनोğ प्रधान मंतरी किसान सम्मान निधि का लाप प्राप्त कर रहे हैं हैं है प्रदेश के अंदर 80 कि कर्ज माफी का कारे भार्फ में जनता पार्डे की डिबलर इंजन की सरकार ने किया था और यही नहीं प्रदेश के अंदर नौकरी के नाम पर लूट खसोड होती थी ट्रांसफर पोस्टिंग के नाम पर केवल पैसा उसूला जाता था और तमाम प्रकार के माफियाओं को प्रस्रे दे करके अराजकता पैदा करवाने की पूरी छूड़ती जाती थी भाईो बेनो आज हम सब आपके बीच आएं हैं आपसे कहने के लिए भारती जनता पार्टी राष्टबार सुसासन और विकास के मुद्बे पर इस चुनावी समर में आपके सामने हैं करोना के कारणम बड़ी बड़ी रेली नहीं कर पा रहे हैं चुनायोग ने रोख लगाई है उस सब के बाब जूद आपका उसा भारती जनता पार्टी के समर्थन में जो दिख रहा है मैं विस्वाज के साथ कह सकता हूं जो अपरादी और माफिया सपा बस्पा का प्रत्यासी बन करके जनता को धमकाने का कारे कर रहे हैं वे लोग याद नो याद कर ले दस मार्च की पिपी जब प्रणाम आएंगे बारती जनता पार्टी प्रचंड बहमत के साथ सरकार बनाएगे तो फिर माफियाँ के खिलाब कारवाई का विहान और बुर्डो जर चलने का विहान फिर प्रारंब हो जाएगा फिर चलेगा और उसी विस्वास के साथ मैं आपके बीच में आया हूँ यह फतेपूर बिधान सवा सीड से हम लोगों ने अपना योग्य प्रक्यासिया आपने योग्य विधायक दिया था चौदरी उदैभान जी के नाम पर प्रदेश सरकार ने उन्हें मंत्री बना करके यहां की सेवा और प्रदेश की सेवा के लिए लगाया था चौदरी उदैभान सिंग जी हमारे बहुत अच्छे विधायक के रुपे उन्हें काम किया और आज भाईयों बेनों हमने यहां पर चौदरी बाबुलाल को एक बार फिर से प्रत्यासी के रुप में आपके बीच में उता रहा है चौदरी बाबुलाल एक युवा है और आपकी तरह युवा बन करके कारे करना चाते है उनके अंदर जज़वा है चौदरी बाबुलाल जब काम करेंगे तो भाईयों बेनों पेजल की समस्या का भी समाद हानों होगा बालिका सिक्सा की समस्या के लिए हमने पहले ही कॉलेज बे दिया है जमीन दे दीजे, कॉलेज का निर्मान भी यहां पे हो जाएगा तो कॉलेज के लिए हम पहले कॉलेज स्वीकर्ट करके यहां भेजे हुए है आप लोग चौदरी बावुला से सहमत है कमल निसान पर सबोर देंगे दोनों हाथ दा करके मेरे साथ बोलेंगे भारत माता की भारत माता की भारत माता की